और क्या हाल है मेरे दोस्तों, मैं आप सभी दोस्तों का shweta paak kala में स्वागत के साथ साथ अभिनंदन करती हूँ तथा अपने नए दोस्तों कैसे हो सकती हूँ। हेलो, आप लोग कैसे हो? आज shweta paak kala में बना है चने की दाल, जिसको हमने कद्दू डाल के बनाया है। साथ ही साथ इसमें मूंग दाल बढ़िया डाला है। मूंग दाल बड़ियों को आप चने की दाल कद्दू डाल के एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही टेस्टी लगने वाली दाल है। आप इसको किसी भी सीजन में बना के खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी है दाल बन के तैयार होती है। चलो दोस्तों, हम आप इस दाल को मिलकर बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए जो थोड़ी सामग्री है वह इस तरह की है। चना दाल बना रहे हैं, जिसके लिए हमने चना दाल लिया है। ये दाल हमने 150 ग्राम ली है, वैसे ही एक कटोरी के अंदर इसको निकाल के रखा है। दाल को बनाने से पहले एक थाली के अंदर हमने निकाल लिया, कोई कंकड़ वगैरह इसके अंदर ना हो इसके लिए इसको हमने चुन लिया था। चुनने के बाद इस तरह दाल को हमने एक बड़े बोल के अंदर निकाल लिया। अब इसके अंदर पानी डाल के दो से तीन बार इसको अच्छी तरह से धुल के साफ़ कर लेते हैं। इस दाल के अंदर थोड़ा सा पानी डाल के भिगो देते हैं, जब तक हम बाकी तैयारी कर लेते हैं इतना ही चने की दाल को हमने भिगो के रखना है, बहुत ज़्यादा इसको हम भिगो के नहीं रखते हैं। और इस तरह देखिए एक प्लेट की सहायता से इसको ढक देते हैं। इसको दाल को बनाने के लिए हमने 200 ग्राम कद्दू लिया है। आप पीला वाला कद्दू भी ले सकते हैं या फिर हरा वाला कद्दू, जो आपके पास उपलब्ध हो उसके द्वारा दाल को बना के तैयार कर लेते हैं। साथ ही साथ दो हमने मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं। 10 से 12 इसके अंदर हमने लहसुन की कलियाँ ली हैं, एक से डेढ़ इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, तीन से चार इसके अंदर हमने हरी मिर्च ली है, दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं। प्याज और टमाटर को काट के तैयार कर लेते हैं, कद्दू को भी छोटे टुकड़े में काट के तैयार कर लेते हैं। इस तरह देखिए प्याज और टमाटर को हमने काट लिया, साथ ही साथ कद्दू को भी काट के तैयार कर लेते हैं। छोटा बड़ा जैसा साइज आप पसंद करते हो उसी तरह काट लीजिए। हमने एक इंच के छोटे टुकड़े काट के तैयार किए, इसके छिकले को निकाल दिया। अब एक मिक्सी का जार ले लेते हैं, जिसके अंदर हमने तीन से चार हरी मिर्च डाल दी, अदरक के टुकड़े को छोटा काट के डाल देते हैं, इसके अंदर लहसुन डाल दिया, टमाटर डाल दिया, ढक्कन लगा के इसको पीस के इसका बढ़िया पेस्ट बना के तैयार कर लिया। इस तरह देखिए पेस्ट बन गया है। इस पेस्ट को एक बोल के अंदर निकाल लेते हैं। इस तरह देखिए दाल को भीगे हुए आधा घंटा हो गया। इतनी ही दाल को हमने भिगोना, बहुत ज़्यादा दाल को मत भिगोइएगा। और इस दाल के पूरे पानी को हम निकाल देते हैं। निकालने के बाद एक प्रेशर कुकर ले लिया, जिसके अंदर इस पूरी दाल को हम डाल देते हैं। बोल के अंदर हमने दाल को भिगो के रखा था, उसी के अंदर पानी एक बोल इसके अंदर डाल देते हैं। चने की दाल को पकाते समय थोड़ा ही पानी का उपयोग करते हैं। अंदर जो हमने कद्दू के टुकड़े काट के रखे हैं, पूरे टुकड़ों को इनके अंदर डाल देते हैं। डालने के बाद स्वाद के अनुसार इसके अंदर आधा टेबल स्पून हमने नमक डाल दिया, साथ ही साथ चौथाई टेबल स्पून इसके अंदर हमने हल्दी पाउडर डाल दिया। एक स्पून की सहायता से इसे अच्छी तरह से मिला देते हैं और मिलाने के बाद ढक्कन लगा के दो सीटी हमने हाई फ्लेम पे और लगभग दो से तीन सीटी इसके लो फ्लेम पे पका के तैयार कर लेना है। जब तक दाल पक के तैयार होती है हमने तड़के की तैयारी कर लेनी है। सबसे पहले गैस में हमने कढ़ाई रख दी, उसके अंदर लगभग दो से तीन टेबल स्पून सरसों का तेल डाल दिया। दाल को बनाने के लिए हमने मूंग दाल बड़ियों का उपयोग किया है। ये बड़ियाँ बहुत ही टेस्टी होती है। ये छोटी साइज़ की मूंग दाल बड़ियाँ हैं, बीस से पच्चीस मूंग दाल बड़ियाँ ली हैं। इसका लिंक पहले ही हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स आई बटन पर दे दिया, वहाँ से आप इसको देख सकते हैं। सारी मूंग दाल बड़ियों को तेल के अंदर डाल देते हैं और डालने के बाद इसके अंदर थोड़े से हमने गरम मसाले लिए हैं। ये आधा टेबल स्पून इसके अंदर हमने जीरा लिया है, एक बड़ी इलायची, एक तेज़पत्ता, दो लाल मिर्च और तीन से चार लौंग लिया है।
लो फ्लेम पे चलाते हुए लगभग 15 से 20 सेकंड तक इसको भून लेना है। और देखिए इस तरह तैयार हो गया। अब इसके अंदर हमने जो प्याज काट के रखी एक मीडियम साइज़ की, इस पूरे प्याज को इसके अंदर डाल देते हैं और लो मीडियम फ्लेम करके प्याज को हल्का कलर चेंज होने तक भून के तैयार कर लेते हैं। देखिए प्याज भून के तैयार होगी। अब इसके अंदर हमने चौथाई टेबल स्पून हल्दी पाउडर डाल दिया। दाल के अंदर भी हमने हल्दी पाउडर डाला था, साथ ही साथ आधा टेबल स्पून इसके अंदर हमने धनिया पाउडर डाल दिया। चौथाई टेबल स्पून से कम इसके अंदर हमने लाल मिर्च डाला है। जैसा तीखा मसाला आप खाना पसंद करते हो अपने टेस्ट के हिसाब से इसके अंदर डाल लीजिए। पंद्रह से बीस सेकंड के लिए इसको लो फ्लेम पे भून के तैयार कर लेते हैं। अब जब हमने टमाटर का पेस्ट बनाया था, अदरक मिर्च लहसुन के साथ इसे डाल देते हैं और एक टमाटर के जो हमने टुकड़े काट के रखे थे उसको भी डाल देते हैं। चलाते हुए इसको भून लेते हैं। पकाते समय भी हमने नमक का उपयोग किया है, उसी टेस्ट के हिसाब से आप जिसके मसाले के अंदर भी थोड़ा सा नमक मिला लीजिए। एक प्लेट की सहायता से इसको ढक देते हैं। दो सीटी हमने लो फ्लेम पे और दो सीटी हमने हाई फ्लेम पे दाल को पका के तैयार किया है। इस तरह देखिए दाल पक के तैयार होगी कद्दू के साथ। इसके अंदर चने की दाल पकाते समय कभी भी बहुत ज़्यादा पानी का उपयोग मत करिएगा। अगर दाल को पकाते समय आप बहुत ज़्यादा पानी का उपयोग कर देंगे तो दाल को पकने में टाइम लगता है। इस तरह हल्का सा दाल को मैश कर देते हैं। कुछ पीस इसमें कद्दू के खड़े रहें और कुछ दाल के साथ मिक्स हो जाए। आपको दिखा देते हैं, देखिए कितनी बढ़िया दाल पक के तैयार हो गई है और तड़का भी हमारा तैयार हो गया। एक बार तड़के को चला लिया और चलाने के बाद पूरी दाल को इसके अंदर डाल देते हैं। जैसा गाढ़ी पतली आप दाल खाना पसंद करते हो उसी तरह से इसके अंदर पानी को मिला लीजिए। एक बोल इसके अंदर हमने पानी डाल दिया। पानी डालने के बाद इसको मिला लेते हैं और इस तरह देखिए दाल मिल के तैयार होगी। इसको ढक देते हैं और करीब दो से तीन मिनट तक इसको पका के तैयार कर लेते हैं। इस तरह देखिए चने की दाल कद्दू और बरी के साथ बन के तैयार हो गई है। ढकने के बाद इसको हमने दो से तीन मिनट तक पका लिया था। अब इसको आपको दिखा देते बरी इस तरह से बन के तैयार हुई। मूंग की दाल बरी एक बार आप बना लीजिए। जब भी आपका बरी खाने का मन किया इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगती है, वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ प्लीज़ दोस्तों इसको सब्सक्राइब करें, साथ साथ बेल आइकन दबाना बिल्कुल नहीं भूलना और मुझे कमेंट करके बताना इस तरह आपने चने की दाल कद्दू और बरी के साथ बनाई तो आपको कैसी लगी। अब इसके अंदर दो से तीन टेबल स्पून हमने देसी घी डाल दिया, थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल दिया, गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं और इसको दो से तीन मिनट के लिए ढक के छोड़ देते हैं। और इस तरह देखिए गर्मा गर्म दाल बन के तैयार हो गई। आप इसको चावल या रोटी के साथ खाना पसंद करेंगे, बहुत ही टेस्टी लगेगी। एक बार इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करिएगा। आपने अपना कीमती समय निकाल के हमारा ये वीडियो देखा, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। फिर मिलते हैं अपनी नई वीडियो नई रेसिपी के साथ। shweta paak kala बाय दोस्तों एंड टेक केयर।